Hey friends what's up JR technology YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने WhatsApp के कोई भी ग्रुप है तो आप उस ग्रुप का लिंक कैसे क्रिएट करें। आपने देखा होगा कि या तो कोई ग्रुप होता है WhatsApp का तो कोई हमें ऐड करता है या फिर हम उसमें डायरेक्ट ऐड हों तो उसके लिए वो लिंक होता है, उससे आप डायरेक्ट उस किसी भी ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। तो उसके लिए ना तो आपको कोई एप्लीकेशन की ज़रूरत है, ना ब्राउज़र में कुछ सर्च करना है, कुछ भी नहीं करना। आपको सिंपली WhatsApp में ही आपको किसी ग्रुप की मिल जाएगी लिंक। तो सबसे पहली कंडीशन मैं आपको बता दूं कि कंडीशन ये है कि आपको किस जो जिस ग्रुप का आप लिंक कॉपी करना चाहते हैं या आपको चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जो जिस ग्रुप का आप लिंक कॉपी करना चाहते हैं या बनाना चाहते हैं लिंक, तो आपको उस ग्रुप का एडमिन होना ज़रूरी है। अगर आप किसी ग्रुप के एडमिन नहीं है तो आप लिंक क्रिएट नहीं कर पाएंगे। तो जैसे मैं JR technology यूट्यूब इस पर क्लिक करता हूँ एंड जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कोने में एक ऑप्शन दिखेगा कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट आइकॉन, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे कि आप यहाँ से डायरेक्ट किसी अपने कॉन्टैक्टर जो भी आपका फ्रेंड फ्रेंड्स को कोई भी उसको डायरेक्ट लिंक सेंड कर सकते हैं और आप यहाँ invite to group view link इस पर क्लिक करके सेंड लिंक WhatsApp, आप WhatsApp के थ्रू लिंक को भेज सकते हैं, आप कॉपी कर सकते हैं और बहुत सारी अलग-अलग अलग-अलग चीज़ों से, या फिर मैसेंजर है या फिर हाइक है, और आप मैसेज कर सकते हैं किसी को भी। तो मैं आपको यहाँ पे लिंक कॉपी कर लेता हूँ। जैसे मैं लिंक कॉपी कर लेता हूँ उसके बाद हम देखते हैं कि ये लिंक मैंने कॉपी किया फिर पेस्ट किया। जैसे मैंने कॉपी पेस्ट करता हूँ तो JR technology यूट्यूब आ गया। फिर मैं इसको सेंड कर देता हूँ। तो मैंने ये ग्रुप का लिंक क्रिएट किया, इसलिए मुझे यहाँ पे दिखा रहा है व्यू ग्रुप। अगर कोई दूसरा यूज़र इसको देखेगा जो इस ग्रुप में नहीं है तो यहाँ पे इस उसको लिखा मिलेगा ज्वाइन द ग्रुप. तो इस टाइप से आप अपने किसी भी ग्रुप का लिंक क्रिएट कर सकते हैं। तो इससे आपको आसानी ये होगी कि आप जो एडमिन होगा उसको किसी भी पर्सन को ऐड करने की ज़रूरत ज़रूरत नहीं होगी। कोई भी अगर ऐड होना चाहेगा तो वो उस लिंक से ही ऐड हो सकेगा। तो अगर थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर करें।